Hello guys, India, Japan, South Korea एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज करने वाली है, जो कि स्टेबलाइज करेगी इंडो पैसिफिक रीजन को। तो मैं इसके बारे में और बताने जा रहा हूँ। तो गाइस, ये फोटो में आप देख सकते हैं ट्राइलेटरल एक्सरसाइज, जिसमें बीच में इंडिया होगी, बगल में जापान और एक तरफ साउथ कोरिया। तो चाइना की एग्रेसिव स्ट्रेटजी और ग्लोबल एस्पिरेशन, पूरी दुनिया को जीतने के ख्याल और पूरी दुनिया पर राज करने के ख्याल ने एक लॉन्ग टर्म मतलब बहुत बड़ी समस्या खड़ी कर दिया तीन इंडो पैसिफिक पावर्स के लिए, जिसमें इंडिया, साउथ कोरिया और जापान है। ये तीनों देश भी इंडो पैसिफिक में के पास, यानी इनके कोस्ट जो हैं, रहते हैं। और जो जापान और इंडिया है, इन्होंने तुरंत इंटरेस्ट दिखाते हुए अपने गोल को, जो फॉरेन एम्बिशन है चाइना के रोकने के लिए, प्रायोरिटाइज किया है और इसमें मिलिट्री पावर को मिला के पैसिफिक रीजन में अभ्यास करती है, जिसमें यूएस को भी बुलाया गया है कि वो भी अपनी क्षमताओं के साथ चाइना के इस हेजोमोनिक इंटरेस्ट को रोके, यानी जो पूरी दुनिया के लिए खतरा बन सकता है। तो मैं इसके बारे में और बताने जा रहा हूँ गाइस, जो स्टेक होल्डर्स हैं ये चिंता में पड़े हुए हैं, क्योंकि चाइना जो है अब एम कर रहा है डाइवर्सिफाई करने के लिए पूरी दुनिया को, खास करके अपने नेबर्स को टैक्टिकल और स्ट्रेटेजिक कैपेबिलिटी से जोड़ने की। और जो इंडिया, साउथ कोरिया, जापान और जो चाइना के जितने भी पड़ोसी हैं, अब वो भी साथ में डाइवर्सिफाई हो रहे हैं, मतलब अपने आप को मिला रहे हैं, मेल जोल कर रहे हैं, अपने मिलिट्रीज़ को मिला रहे हैं, ताकि चाइना के इस मिशन को रोका जा सके। नहीं तो भाई जो श्रीलंका में हाल हुआ है वहीं अब उनके साथ भी हो सकता है, इसका डर है भाई इन लोगों को। और Japan PM minister, prime minister Fumio Kishida अपने विजिट में इंडिया में अनाउंस किया कि उनकी जो कंट्री है, उनका प्लान है एक नए इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी के लिए चाइना को काउंटर करने के लिए, जिसमें इंडिया उनका एक अच्छा एली, अच्छा साथी हो सकता है इस मिशन को कामयाब बनाने के लिए। तो इंडो पैसिफिक रीजन जिसमें चाइना का दिल बसा हुआ है, और इसी से चाइना पूरी दुनिया में खास करके अपने पड़ोसियों से ही व्यापार करता है, उनको लोन देता है और फिर उनको कब्जे में कर लेता है। तो इसी को लेकर जहाँ पे एक डोमिनेशन चल रहा है सिंगल पावर का, उसको ख़त्म करना है और साथ में दूसरे कंट्रीज़ को भी मौका देना है कि वो आके चाइना के इस एग्रेसिव रूल को रोकें, जिसमें कंट्रीज़ जो हैं South East Asian nation, South Asia, जिसमें जापान, साउथ कोरिया ने अपने म्यूचुअल इंटरेस्ट दिखाए हैं चाइना के एग्रेसिव को रोकने के लिए, जो कि इंडो पैसिफिक में वो कर रहा है। इंडिया ने कॉर्डियल बायलैटरल रिलेशन जापान और साउथ कोरिया के साथ शेयर किया है, जहां पे पोजीशन को लेकर वो नेविगेट करेंगे ताकाजाकी ट्राइलेटरल रिलेशनशिप को। साथ में मतलब तीनों लोग इस रीजन की सुरक्षा करेंगे, साथ में मिलकर इनके मिलिट्रीज, नेवी और एयरफोर्स इस पूरे रीजन की निगरानी करेंगी और जो छोटे-छोटे देश हैं उनकी भी मदद करेंगे।
और भी CHINA के इस मिशन को रोकने की पूरी कोशिश रहेगी। न्यू दिल्ली के बायलैटरल इंगेजमेंट में दिखा है, जिसमें ईस्ट एशियन पार्टनर्स जो हैं ट्रिमेंडस प्रोग्रेस दिखाएँगे। मतलब अच्छे खासे ग्रोथ होने वाली है। और जो लुक ईस्ट पॉलिसी है 1992 में शुरुआत हुई थी इसकी, और उस समय इसमें ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुआ था, लेकिन अब इसमें ज़्यादा ग्रोथ होगा, क्योंकि जो रिलेशन है जापान और साउथ कोरिया के साथ बहुत अच्छे रिलेशंस बने हैं और कॉमन प्रोग्रेसिव वैल्यू तीनों के गोल सेम है, इसीलिए अपने दुश्मन CHINA को हराने के लिए तीनों साथ में मिलने को तैयार हैं। इंडिया ने comprehensive economic partnership agreement C E P A South Korea और जापान के साथ साइन किया है 2010 और 2011 में, जिसमें इंडिकेट किया गया है रिलेशनशिप को लेकर, इनकॉर्पोरेट को लेकर, डेवलपमेंट एस्पिरेशन को लेकर तीनों कंट्रीज़ में, जो कि इकोनॉमिक ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री को बढ़ाएँगे। तो मतलब अपने लिए एक इकोनॉमिक कॉरिडोर खोलेंगे ये तीनों कंट्रियाँ मिलके, और डेवलपमेंट, टेक्नोलॉजी, इन सबको मतलब शेयर करेंगे आपस में। और ट्रेड के अलावा यानी बिजनेस के अलावा ये साउथ कोरिया और जापान के लिए एक ग्रेटर एवेन्यू होगा, मतलब अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं अपने आप को मिला के अर्थ वाइल में, जो कि look best look east policy है, और जो now newer act east policy जिसमें चेंज हो चुकी है, लुक ईस्ट पॉलिसी को न्यूअर एक्ट ईस्ट पॉलिसी कहा गया है। एडवांस करेगा सिक्योरिटी कोऑपरेशन, मतलब सिक्योरिटी को बढ़ाएगा दोनों कंट्रीज़ में। और जो मिलिट्रीज होंगी जापान इंडिया की, जो कि डोमिनेट करेंगे मैरीटाइम सिक्योरिटी को, मतलब CHINA की जो सिक्योरिटी है अब उनको टक्कर देने के लिए इंडिया और जापान आ गया है। उन्होंने पार्टिसिपेट करेंगे रेगुलर जॉइंट एक्सरसाइज में और इंडिकेट करेंगे सीरियसनेस, यानी CHINA को सीधा साधा एकदम धमकी होगा कि अगर तुमने पैसिफिक में कब्जा किया तो हमारी मिलिट्री जवाब देने को तैयार रहेगी। और, और, और जो कोऑपरेशन होगा विजिबल होगा, देखा जा सकेगा कोस्ट गार्ड्स के बीच साउथ कोरिया और इंडिया में, जहाँ पे उन लोग फॉर्म करेंगे दो डेवलपिंग कंट्रीज़ का, जो कि इमीडिएटली अफेक्टेड होगा CHINA के बिहेवियर से इंडो पैसिफिक में। तो CHINA का मतलब कॉरिडोर को रोकने के लिए INDIA, JAPAN, SOUTH KOREA ने मिलकर एक नया कॉरिडोर बनाने का निर्णय लिया है भाई। और ये डेवलपमेंट होगा इस ट्राइलेटरल में कंसिस्ट होगा तीन लाइक माइंडेड डेमोक्रेसीज, जो तीनों चाहते हैं कि CHINA के पावर को रोका जाए। प्रोवाइड करेगा फोकस मेजर इशूज़, जो फोकस होगा मेजर इशूज़ जो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम है, और इमीडिएट स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट भी होगा रीजन में। जो ट्राइलेटरल डायलॉग है ये प्रायोरिटाइज करेगा इंपॉर्टेंट इशूज़, जिसमें मैरीटाइम सिक्योरिटी होगी, इंडो पैसिफिक में जो सुरक्षा की चिंता है उसको लेकर, जिसमें ईस्ट एशिया, इंडियन ओशियन भी होगा, और प्रिजर्व करेगा रीजन को ग्रेट पावर्स पॉलिटिक्स यानी CHINA के हाथों में जाने से। और ट्राइलेटरल विल जो होगा इंश्योर करेगा यूनाइटेड स्टेट भी इन्वाइटेड किया जाए स्टेक होल्डर की तरह। तो यूनाइटेड स्टेट अभी तक इसको ज्वाइन नहीं किया है, और ऐसा माना जा रहा है कि यूनाइटेड स्टेट्स कमिंग फ्यूचर में शायद ज्वाइन करे CHINA के एक्सपेंसिव अप्रोच को रोकने के लिए।
तो गाइस हम लोग को पता है कि क्वाड जो चार देश मिलकर चलाते हैं और मेजर डेमोक्रेसी को, जिसमें तीन मेजर डेमोक्रेसी है, एम्पावर करती है अलायंस कैपेबिलिटी को, क्षमता को, और बीजिंग जो है इसको एडवांस होने से रोकने के लिए। और अब सोचा जा रहा है कि साउथ कोरिया भी शायद क्वाड को ज्वाइन करे। तो ये जो होगा सिग्निफिकेंट, मतलब बहुत अच्छी बात होगी बीजिंग के पावर को रोकने के लिए, और जो सीरियसनेस है कंट्रीज़ का लिमिट कर देगा ट्रेड्स को जो कि इम्पोज हुई है इंडो पैसिफिक रीजन में। तो गाइस चाइना ने मतलब अलग अलग अपने नेबर्स कंट्रीज़ पे अलग अलग तरह के रिस्ट्रिक्शंस, टैक्सेस लगा रखे हैं। अगर India China Japan, India Japan South Korea बना लेते हैं अपना ये रूट कॉरिडोर वाला, तो हो सकता है ये जो कंट्रीज़ पे चाइना ने इम्पोज किए हैं टैक्स, उनको हटाया जा सके। और ये जो तीनों न्यू दिल्ली, सियोल और टोकली टोक्यो शेयर करेंगे अपने कॉमन डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल वैल्यूज़ और शेयर करेंगे स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट को भी, जिसमें अपने फॉरेन पॉलिसीज़ भी होंगे। और ये प्रोस्पेक्ट होगा फॉर्जिंग स्ट्रेंथ के लिए बायलैटरल ग्रुपिंग, डिजराइबल होगा एडवांसमेंट के लिए अपने स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट को। चाइना सबसे बड़ी चुनौती है इन देशों के लिए और उसके एग्रेसिव स्टैंड, मतलब हमेशा हमला करने की जो बात रहती है उसको लेकर, और जो कॉरपोरेट मैकेनिज्म होगा मतलब व्यापार करने का, वो फेवर करेगा एलिस को, ग्रेटर एडवांटेज, बहुत बड़ा एडवांटेज देगा चाइना के बिहेवियर को सही करने के लिए, उसके एग्रेसिव बिहेवियर को तोड़ने के लिए इंडो पैसिफिक रीजन में। और ये जो तीनों कॉमन इंसेंटिव है, ये प्रैक्टिस करेंगे कॉशन और अप्रोच सिचुएशन को लेकर, जिसमें रैशनल अप्रोच होगा। एडवांस किया जाएगा हिस्टोरिकल, पॉलिटिकल और सोशल कम्युनिटीज़ को लेकर तीनों कंट्रीज़ में। तो तीनों कंट्रीज़ मतलब अपने अपने स्तर पे अपने कंट्री में नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे साथ देंगे और कॉमन चीज़ों को पॉइंट आउट करेंगी और आगे आने वाले भविष्य में और नए नए डेवलपमेंट्स और टेक्नोलॉजी को लेकर एडवांस होंगी। और जो चाइना के अभी जो ज़रूरी है उसको रोकना है एक्सपोज करने से पूरी दुनिया को, जो कि डोमिनेट कर सकता है पूरी पैसिफिक रीजन को। और जो यूनाइटेड फ्रंट होगा जिसमें इंडिया, साउथ कोरिया, जापान होंगे, यूनाइटेड स्टेट्स भी हो सकता है पावर इन्वॉल्व के बारे में, पावर इन्वॉल्व करने में, वो लिमिट कर सकते हैं हेजोनॉमिक कैरेक्टरिस्टिक को, जो कि चाइना का फॉरेन पॉलिसी ऑब्जेक्टिव है अपने नेबरहुड्स के ऊपर कब्जा करने का। तो गाइस हम लोग जानते हैं चाइना लोन देता है, उसके बाद फिर लोन ना चुकाने वाले देश के ऊपर कब्जा कर लेता है। जैसे श्रीलंका में हुआ, वो वहाँ पे उसके पोर्ट्स को सौ सालों के लिए ले लिया, एयरपोर्ट बनवा दिया, लेकिन वो ऐसी जगह बनवाया कि एयरपोर्ट इस्तेमाल नहीं हो सकता। और जब श्रीलंका नहीं दे पाया लोन, तो गाइस उसने उसके पोर्ट को सौ सालों के लिए ले लिया।